हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टू thepoint के इकोनॉमी के सेशन में। आज के इस वीडियो में हम पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के बारे में बात करेंगे। स्पेसिफिकली आप सभी जानते हैं कि बिलो पॉवर्टी लाइन जो कोई भी है उन सभी को राशन दिया जाता है, जिसे हम फेयर प्राइस शॉप्स भी कहते हैं, राशन के शॉप्स। आप यहाँ पर पिक्चर देख सकते हैं। तो जाहिर सी बात है कि 2009 में तेंदुलकर कमेटी जो आई हुई थी, उन्होंने क्लियर साफ-साफ कहा हुआ था कि लगभग on an average 29 to 30% of Indian population lives below poverty line. और हमने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट भी पास किया हुआ था 2013 में, जो कि और भी एम्बिशियस टारगेट रखता है कि कोई भी भूख के साथ रात में भारत देश में नींद ना जाए या फिर नींद ना करे। तो इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम दरअसल होता क्या है और ये किस तरीके से काम करता है। तो आइए शुरू करते हैं। The PDS is an Indian food security system established under the Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution. बिल्कुल जाहिर सी बात है। PDS evolved as a system of management of scarcity through distribution of food grains at affordable prices. कई जगह पर फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है जब कभी भी कैलामिटी वगैरह हो। अभी हाल ही में एग्जांपल आप कोविड का ले लीजिएगा तो भारत सरकार प्रधानमंत्री जन गरीब जन कल्याण योजना के तहत जो है इसे फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों में बांट रहा था। तो कहीं ना कहीं अफोर्डेबल प्राइसेस में ही ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में आप राइस ले सकते हैं, पल्सेस ले सकते हैं, आपको तेल वगैरह की पैकेट, शुगर भी दिया जाता है। PDS is operated under the joint responsibility of central and state government. मैं आपको आगे की स्लाइड में पिक्चर के साथ बताऊंगा कि किस तरीके से प्रोक्योरमेंट वगैरह चलता है, स्टेट गवर्नमेंट कहाँ पर आता है, सेंट्रल गवर्नमेंट कहाँ पर आता है, उन सभी के बारे में। तो फिलहाल के लिए इतना याद रखिएगा कि both central as well as state governments are involve in this. The central government through Food Corporation of India, FCI बहुत ही एक इंपॉर्टेंट बॉडी है, has assumed the responsibility for procurement, storage, transportation and bulk allocation of food grains to state governments. State government directly procure नहीं करता, सेंट्रल गवर्नमेंट उसे through Food Corporation of India procure करता है, स्टोर करता है और किस स्टेट को कितना देना चाहिए वो भी अलोकेट यही करता है। एमएसपी भी सेंट्रल गवर्नमेंट ही डिसाइड करता है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस हमने इसके बारे में इन डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि आप वो वीडियो देखें। The operational responsibility including allocation within the state, identification of eligible farmers, issue of ration cards and supervision and the functioning of fair price shops are rest with state government. Procure करना, स्टोर करना, अलोकेट करना, ये सिर्फ तीन चीज़ें स्पेसिफिकली भारत सरकार की हैं। बाकी के पूरे जितने भी काम हैं वो सभी स्टेट गवर्नमेंट्स ही करते हैं, उन्हीं के जिम्मे ये सभी रिस्पॉन्सिबिलिटीज रखी गई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले फार्मर, फार्मर होता है स्पेसिफिकली, वो उसे एमएसपी प्राइस के तहत प्रोक्योर किया जाता है। सेंटर ही खुद वो करता है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के तहत से। Allocation at a central issue price, तो अलोकेट किया जाता है अलग अलग स्टेट्स को से, स्टेट गवर्नमेंट्स आकर उन्हें प्रोक्योर करते हैं, हम लेते हैं। अलोकेशन के बाद डिस्ट्रीब्यूशन होता है इन सभी का, जाहिर सी बात है और sale of grains at central issue price, जो कोई भी सेंट्रल इशू प्राइस है उसी के रेट पर फेयर प्राइस शॉप्स में इन्हें इशू किया जाता है, बेचा जाता है। स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो थोड़ा बहुत सब्सिडी भी लगाकर और भी सस्ते रेट्स में उन्हें दे सकते हैं और अल्टीमेटली बेनिफिशियरी तक जो है ये ये फूड प्रोडक्ट या फिर ये फूड ग्रेन्स पहुंचते हैं। एंड फाइनली आखिरकार ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की वजह से हमें बेनिफिट्स क्या हैं? It helps in ensuring food and nutritional security of the nation. जाहिर सी बात है, हमने देखा 30% of the population below poverty line के स्टैंडर्ड्स के साथ जी रहा है, तो जाहिर सी बात है कि भूखमरी से कई लोग मर रहे हैं, पॉवर्टी ज़्यादा है, माल न्यूट्रिशन है। It helps in stabilizing food prices and making food available at poor to poor at affordable prices. AP जैसे, एपी तेलंगाना जैसे स्टेट में आपको कई बार एक रुपये पर केजी भी देखने को मिलेगा rice. It maintains the buffer stocks of food grains in warehouse so that flow of food remains active even during the periods of less agricultural food production. Food Corporation of India के अपने बड़े-बड़े गोदाम होते हैं, वेयर हाउसेस होते हैं, जहां पर इन फूड को, फूड ग्रेन्स को स्टोरेज भी किया जाता है। अगर खुदा ना करे, भगवान ना करे, अगर कहीं किसी भी एक सीजन में एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी कम हो या फिर ड्रॉट, फ्लड्स जैसे प्रॉब्लम्स आ जाए, तो वहाँ पर इसे सरप्लस फूड ग्रेन्स को भेजा जाता है। It has helped in redistribution of grains by supplying food from the surplus regions of the country to deficient regions. Of course, आप साउथ इंडिया की ही बात ले लें या फिर आप गैंजेस प्लेन के आसपास का रीजन ही देख लें तो वो बहुत ही अच्छा है फूड प्रोडक्शन में, तो वहाँ से सरप्लस को लेकर जहाँ कहीं पर भी गुजरात, राजस्थान जैसे रीजन में जहाँ पर adequate food supply, food grains की सप्लाई नहीं है, वहाँ पर भी पहुँचाया जा सकता है through this public distribution system. तो ये थी चंद बातें आपको जाननी थी PDS के बारे में। Thank you for watching my video.